तुसी मान रहे हो लियो तॉलस्ताई दी कहाणी जीवन आधार अनुवादक ने अभह सिंग एक गरीब मोची संतुओ दा नाम ना कर ना काट अपनी वोटी बच्यां सने एक जिमीदार दे कोठे चे सेरलुका के चाटट पौंदा सी रोज मिनत करदा ते बाल बच्यांनों खुआ के फेर आप खांदा सी जुतियां दी गंडा इसस्ती सी पर रोटी महगी सी रोज दी मजूरी दे नाल मसा रोटी दा गुजारा चालदा सी स्याल च कड़कदे पाले तो बचा वास्ते एनना पास इक कोई कंबल सी ते ओवी लीरा दा दो साला तो संतु पैसे जोड रहा सी के नवा कंबल खरीद्या जावे ते एतकी दे स्याल तक संतु दी वाटी ने एक पुराणी कुन्नी विच पांच रुपई एकठे कर रखे एस तो बिना लगपाग तिन रुपई दा पाहर उदा आरसी एक दिन स्वेले संतु कंबल खरीदन लई त्यार होया पांच रुपई उने बनने लंगोटी दे पल्ले तूथ दी कछिटी हाथ फड़ी ते छापाणी करके तुर्पया उदा ख्याल सी के उदा आरवाले तिन रुपई वसूल करके मेरे पास आठ रुपई हो जानगे ते अठा रुपईया नाल गुजारे जोगा चंगा कंबल मिल जाएगा पिंड पांच के उने एक मकान ते अवाज मारी पर मालक कार नहीं सी ओधी तीमी ने आख्या रुपई अगली संगरांध रुपई पेश द्यांगे एको होर कारजाकियोंने अवाज मारी तामी केबल चार आनने एको जुत्ती दी म्रम्मत दे मिले हुण दुकान ते जाकी संथुने कंबलांवाले नुँ आख्या के पांच उरुपई लेल वो बाकी मैं फेड दे द्यांगा पर दुकान दार ने विसा ना कीता ते नद उरुपई मंगे निमोचुन आजया होके विचारा संथु कारनू मुडया ते जेडी च्वानी एने उगराही सी ओधी चा पीले इलाका पहाडी सी स्वेरे तुरन लग्या ककर जम्या होया सी ते हुण वी वा आतदी ठंडी चाल दी सी पर संथुने चादे गफे लाए होय सी मगन होके मन नाल गल्ला करता आवे मेरा चंगे पले मान सा नाल वा प्या काम क्रोण वेले ते बड़े उतावले ते पैसे देन वेले हुण देने अवेसले उने ये सपाई ने तिन रुपए देने ने ते चवानी चवानी गर खिदन दे मैं चवानी दी चापी ले न ते कर की लेके जामा लदास गरीब आ एना लोकां पास करबार, मिल्क, जिमी, डंगर सब कुझ है और मेरे पैसे मार के डख लेन देने और करजान लग्या, पावे मेनू पाला नहीं लगदा प्या, पर मेरी करवाली ता लाल पिली होएगी ना, कंबल तो बिना एतकी दा स्याल निबेगा कि में, ऐस तरा मन दे उतार चड़ा आचे मस्त होया, संतु टुरिया जान्दा सी, जद शिवाले वाले मोड पास पंच ता वेखदा की है, शिवाले दे पिछे कोई चिट्टी जी बुच की पई है, डिंडाल जल्या सी, संतु ने नीज लाके वेख्या कि है की, अखे पत्थर भी नहीं, शायद कोई टगा होए, पर टगा भी नहीं, एदा सिरा आदमी वरगार, पर इचिट्टे सिराला आदमी ये थे क्यों प्या है, संतु नेडे पंच या ते वो सच मुच आदमी निकलया, शिवाले दी कंदनाल नंग मलंग ओटला के बैठा सी, पता नी जियोंदा सी के मोया, संतु दे मथे ते त्रेली आ गई, पता नी किसे नेनू मार के ने थे सोटे दिता होवे, जे मैनू या ता डंडा बेडी मेनू मिलेगी, की पता सरकार फाहीला दे, इस ओच के उतो तुर्दा होया, पंच को कदम पिछाँ जाके उने वेख्या कि आदमी दिवार दी ओट छाड़के हेलदा जोलदा प्या, इवेख्ये होर त्रवग्या, मैं जाके उनू बुलामा, नंगे भी पलाक दे पले मान सुन्देने, मेरा एसल फंगे नाल की काम, नल की पता, पूत होवे, मैं जामाते संगियों फाल ले, मेरे पास पांजर रुपए भी ने, ना ना बाबन न, एदे पास नी जाना चाहिदा, ए सोचां सोचदा संतु अग्येनू टर्पया, पर उधे अं ना मीर हो गया हैं कि तेरे वीच दयानी रई, शरम कर, ओभी तेरे वर्गा गरीब है, चल, पिछे मुढ, तेयांत संतु पिछे वालनू मुढ गया, ओस आदमी दे पास, नेडे पांच के संतु ने वेख्या कि ओपरे आदमी दे, सोणे हड पैरने, ओ सोणा गब्र हुए, उधे पिंडे ते जखम कोई नी पर पाले नालो कुकडी होया बैठे, संतु ने उधे मुवल गौनाल वेख्या, ओपरे आदमी ने भी एकेरा अखां खोल के संतु नू वेख्या, एस दिदार्ज पता नी की जादो सी, संतु दे सारी शंक के दूर हो गय, उने फारन अपन चादर लाके उधे उत्ते दे देती, ते बाहों फड़की उनू पुछन लगा, लै मितरा, हुण जित्थे मर्जी आवी जा, ते अपने टिकाने पहुंच, कोई होर गालबात होबे तामी दास दे, तू टूर फिरते साकदा ए ना, एदा कोई उत्तर ना मिलिया, संते ने ह हैरान होके पुछिया, ओ तू बोलदा क्यों नी, एथे पाले चे प्यार हैंगा, ते मर जाएंगा, लै मिरी सोटी फड़, जे कुछ होर ने ताकती है, ताहिदे आसरे तुर लै, आदमी ने तुरना शुरू किता, संतु ने फिर पुछिया, अपना नगर केडा, उत्तर मि आख्या, मेरा भी एहो ख्याल सी, एथो दे सारे बंद्यारों ते मैं जान दा, पर तु एथे शिवाले दे लागे कि में आया, मैं दास नी साकता, किसे व्यारी ने तेरे नाल तक काते नी किता, मेरा कोई व्यारी नी, मैनू निरंकार ने सजा दिती है, होई निरंकार ता स कार्यां दा न्यां करदा है पर तावी हुन तु रोटी कपड़े दा प्रबंद की करना है कित्थ ही जाएंगा मेरा मतलब मेरा कोई करकाट नी पामे किसे पास से चले आ जामा संतु ने एक एरा फेर ओधे मुवाल देख्या ओ आदमी अवारा जा बदमाशता नी सी जापता बोलदा वी हुले हुले सी पर करकाट क्यों नी एदा जवाब नावनु सुच्या संतु ओस आदमीनू अपने कार वल्ला च चल्या ते सोच दासी हुन कंबल दा की बनेगा कंबल लेनाया पर नंग मुनंगा आदमी लेके चल्या मेरी तीमी तो ताज मेनू रब भी बचावे जद तीमी दा ख्याल आया ता संतु दा मूँ फाक हो गया पर जदोनू शिबाले पास पई होई गबरू दियो दिल खिच मी नजर चेते आई तो दा मंज में किसे रास्ते नाल पार गया संतु दी वोटी विश्णी ने अपने मर्द दे चले जान पिच्छों पहला खान पकान दा काम मुकाया फेर संतु दी पाटी हुई कमीज नू टाकी लॉन लगी ओधे हाथ कम वाले सी ते ख्याल संतु वल्ल सोच दी सी जे हट्टी वाले ने मेरे मर्द ना ठगी ना कीती ते आठ रुपए नू चंगा कमबल मिल जाएगा। कि ते रावच ठेके वालनू ना तुर्व गया हुए। बिशनी ये सोचां सोच दी हुई के बाहर आदमियां दे आणदा खडाक हुए। उसे विले कमीज सुई टांकियों ने बाहर भेख्या। कि शराब पीके आपड़े नाल किसे पुखे नंगे शराब भीनू ते निले आया। बिशनी दे कोलों लांग के दो में अंदर चले गई। बिशनी ने अंदर जाके वेख्या। जो परा आदमी एनना जवान मुंड़े ते चादर तले उने कोई कमीज भी नी पाई हुई। ओ आदमी अख्या नीनिया करके खड़ा सी। बिशनी ने सोचे आई डरता है। जरूर कोई माड़ा आदमी हुणै। बिशनी दे मत्थे ते वट पैगए ते उडीकन लगी कि की आंदे ने। संतु कपड़े लाके मंजे ते बैगया ते आखन लगा। बिशनी ये जे रोटी ते आ रहा ता लैया। बिशनी ने कुछ मूच बुडबुड़ जी कीती पर अपनी था तो नहिली। ओ थी खड़ी दोहान वेख दी रही। संतु ने वेख्या कि बिशनी है गुसच पर उने समाट आलन लई। ओपरे बंदे नूँ आख्या वी मित्रा बैठ। कुछ रोटी खापी लई अपा। पर देशी आदमी मंजे ते बैगया ते संतु ने फेर पुछया साड़े वास्ते कुछ पकाया कि नहीं पागवान। हुण जी बिशनी अपड़ा गुसा न रोग सकी, आखर लगी पकाया ते है पर तेरे वास्ते नी। मेनू जापता श्राबने तेरी मत मारती है। ना ग्या ते कंबल लेंस है। पर अपनी चादरी देके आवड़े हैं। ते अन्नांग मनंगे लफंगे नू लेके मेरे पास श्राबबियां वास्ते कोई रोटी नी। ओबासकार विशनी है। एमनी जुबान मारी दिरंदी। पहला कुछ पोछते सही ना, ये बंदा कौन है के हो जया। अच्छा, ओ मैं बाचो पुछू, पहला ए दास जड़े तेनू रुपए दित्ते सी किते सोटे के संतु ने पागदे लाडचो पांजर पे खोल के विशनी दे हवाले कर देते। ते आख्या मैंनो उदार वाली रकम कोई नी वसूल हुई। विशनी ने गुसे देनाल रुपए चाकल है ते बुढ़-बुढ कर दी हुई योनानु एक चे टूरी चे साम के रखन लगी। फेर आके आखन लगी। मेरे पास तेरे वास्ते रोटी कोई नी। असी सारे लवफंग्या नुना रोटी देन दा कोई ठेका नी लिया हुया। संतु ने फेर आख्या विशनी जरा संबल। पहला दूजी आदमी दी गलते सुनना। मैं जान दिया तेरिया गलना। शराब यतन कीता के चा सिरफ चार आने दी पीती है। ए नाल वाला बंदा पले मानस है। पर किते विशनी किते सुननन वाली सी। ओने बाबे आदम दे वेले देवी उलामबे हुन कड़े ते अपनी चादर वापस लैंड लई बड़े जोर शोर ना मांग कीती। संतु विचारा चादर देन लगा सी के विशनी ने छित्ती गिदड़ी देवांगा आप खोले ही ते चादर दा एक सिरा पाट गया। गुसे नाल चादर चुक के विशनी बाहर वालनू तुरी ते ओधे जी चाया के नंगे मुंगे आदमी ता पताते करला है कौन। फेर मुडाई। आख तु दसन लगा के जदो मैं मंदर पास पॉंचे आ मैंनू बरफ चे नंगे पई देख्या। ऐसो मौसम चे नंगा कौन बैठ सकदा पला। रबने मैंनू एधे पास पेजया नहीते मर सकदा सी। मैं ते डर गया सा खबरे वचारे नू की होया। मैंनू उठाया अपनी चा देवाल चाक्या ता उचुप कर गई। ओ आदमी मंजे दी पैंदवाल से नीमा करके बैठा सी ते ओधियां अखा बांद सी। ओधे मत्थे तो तकलीफ हुंदी पर तीध हो रही सी। लग रहा सी। ओ किसे मुश्किल देविच्या। जद संतु ने पुछया। बिष्णी ये तेरे देलच निरंकार दिप्रीत कोई नी। ता बिष्णी द देल चन चेत पर देसी वाल नरम हो गया। बुहेच मुडाई ते चंगेर चो दो रोटियां काड के दो लोटे लसी दे सामने राख्या खन लगी। ले खानाई ते खाला। संतु ने ओप्रे आदमीनु प पास बठाया ते दोहां रोटी खानी शुरू कीती। जदो खा रही सी ता बिष्णी एक पासे वाल बैठी उना वाल देख रही सी। तद बिष्णी दे देलच ओस बंदे दे प्रती दया आई। ओपरे आदमी दा चेहरा भी लिश्क उठेया। ओधे मत्थे दे वाट खुले ते मूचों में स्कुराहट निकली। जद रोटी खतम हो गई ता बिष्णी ने पुछया तो कित्थू आया है। ओपरे आदमी ने आख्या मैं एस तेश्दा नहीं आ। बिष्णी ने पुछया सड़कुपर के स्तरह आ आगया। जवाब आया मैं दस नहीं किसे ने तेनु लोट लेया? नई, मैंनु निरंकार ने सजा दिती है। तू थे नंगा प्यासा? हाँ, ते बरफ विच ठरदा प्यासा। संतु ने मैंनु वेख्या, एदे मांच दया आई, एने चादर लाके मेरे उपर पाई ते मैंनु नाल ले आया। तू मैंनु रोट आल है संतु दा पुराणा कुडता। ते ओपरे आदमीनु वो देखे ओसने चादर वी दित्ती एक पुराणी। आखल लगी, लेहुन सौझा, स्विरे गल्ला करांगे। रात नु बिश्नीनु एस ओपरे आदमी देख्या आलने पधेरा चिर जगाई रख्या। संतु न विश्नी आखल लगी, उपराआदमी आपने देख ते विथ्या क्यों झिस दा स्चादर संतु आखल लगा है, कोई कारण हूना। अपका लोग ते दास दिन निया, संनु क्यों झिस दा स्चाद आओधो ? नहांब आपा ते दुजियां दा इन्ना करीद संतु क्यों झिस जान्दा साधा कोई क्यों नी करदा ओ राबसानू वी ते दई जान्दा विश्णी है उन मैंनू नीद आ रिया उन सौझा बस तू स्वेरी जाद संतू जागया ता विश्णी ग्वांडी पासों आटा मंगन गई होई सी ओप्रा आदमी पुराणी कमीज ते पुराणी चादर पहन के मंजे ते बैठा ताक रिया सी काल नालो उदा मुखडा जे जादा खोश सी संतू ने अख्या ओ मितरा ते रोटी मंगदाय ते तनवास ते कपड़ी दी लोड़ाय रोजी कमाण वास ते काम करना पैंदाय तेनू केड़ा काम करना आमदाये मैनू ते जी कोई काम नी आमदा एस जवाब ते संतू हैरान हो गया जड़े आदमी कम सिखना चाणना उचेती सिख जान देने जवाब आया आदमी कम कर देने ऐसले मैं की करांगा सवाल आया तेरा नाम की है जवाब सी हरी दूत संतुने आख्या अच्छा बई हरी दूत ज़े तु अपना हाल चाल नहीं दसना तेरी मर्जी पर रोजी कमाण वास्ते तेनू कामते करना ही पएगा ज़े तु मेरे आख्या लाके काम करना होवे ता मेरे पासों रोटी ते कपड़ा लई चल हरी दूत ने आख्या राब तेरा पला करे मैं काम करना सिखांगा सिखाओ संतु ने कुझ तागा लेके वट्टेया ते हरी दूत नू सखाया फेर तागे उपर मोम चड़ाई खंदू इवाले पतले तागे दे नाल जोडना ते चमडा स्योना सखाया जो कुझ संतु सखांदा हरी दूत रंत सिखलेंदा तेन दिना पिछों यो ऐसा तेज काम करन लगया जो में सारी उमर मोची रहा होवे रोटी थोड़ी घांदा सी ते काम जादा करदा सी काम खतम करके चुपचा पकाश वाल वेक तरन्दा बजार चकाट निकलदा लोडन सार बोलदा ते किसे नाल हासा मखाल ने सी करदा ओ पहले दिन तो बिना कदी मुड़के मुस्कुराया नहीं सी दिना दे महीने बीत गए महीने आदे साल गुजर गए हरी दूत संतु पास काम करदा रिया ओ दी मशूरी दूर दूर दक फैल गई सारे आखन संतु दे नाकर वरगे बूट कोई नी स्यों सकता पांज पांज दास दास मीलना तो बूटो दे पास आया करन ते संतु पास कुझ रुपई जमा होगे साल पिछो एक दिन संतु ते हरी दूत कम बैठे कर दे सी के गली दे विच्चो एक बगई दा खडाक होया ते बगई संतु दे बूखे अग्या खडी सारा कमरा उसे साहे बहादर नाल पर या होया जागता सी संतु छेती छेती उठया ते सलाम करके खडो गया उन्हे सारी उमर्च कदे साहे बहादर नू एनी नेडियों नी सी बेख्या संतु लिसासी हरी दूत लिसासी ते बिश्णीता है इहड़ियां दी मुठ सी परे साहिब बहादर पतानी केडी दुनियां चो आया सी लाल सुर्ख मूँ चोटे वरगी गर्दन ते सरीर्यों जापे जी कुलोहेदा होवे साहिब ने रता कुसा लेके अपनी पोस तीन लाही मंजी उपर बैठ गया ते पुछन लगा तो आडे दोहां चो वड़ा कारीगर कौन है संतु ने अग्ये होके सलाम कीती ते आख्या हजूर मैं या साहिब ने उची अवाज नाल चप्रासी नू भुलाया ओ फ्रीद उचारा चमड़ा लाओ साहिब ने संतु नुं आख्या अरे मोची ये चमड़ा तो देखो कुछ पता है कैसा चमड़ा है संतु ने चमड़े नु चंगी तर्वेख्या थे आख्या जी ये थे बड़ा अच्छा चमड़ा है हाँ हाँ हच्छा का बच्चा तुम गाउ का मोची है तुमने सारी उमर ऐसा चमडा नहीं देखा यह बलोचे स्तान से आया है और 20 रुपई की मत है इसकी जी साहिब, हमने कहां सारी उमर में ऐसा चमड़ा देखा है? किस्मत कहां? साहिब ने क्या? ठीक है, अब तुम हमारे वास्ते इसका फुल बूट बनाओ. जी, बना देंगा. हाँ, बना देगा. याद रखो हम कौन है और ये चमड़ा कैसा है? हम जंगलों का अफसर है और हमा बूट कलकत्य में बनता है. देखो, ये हमारा बूट एक साल जरूर चले, ना इसकी शकल बिगड़े और ना टांका उखड़े. अगर तुम बना सकता हो, तो चमड़ा लेकर काट दो, अगर नहीं तो कह दो. हम अभी कहता है, अगर बूट का शकल खराब हो गया, या टांक का उखड़ गया, तो तुमको क्याद कर देगा. अगर अच्छा बूट बनाया, तो हम 10 रुपाय देगा. संतु डर गया, ते पिछे खड़े हरी दूट नू अरक मारी ते पुछेया के काम लवे के ना? हरी दूट ने आख्या लैलाओ. संतु ने साहिब दी शर्त मंजूर कर लई ते साहिब ने आपने नौकर नू बुला के आपना खबा बूट उतारंदा हुकम दता. मेचा देण वासे संतु दे अग्ये लात राख देती. संतु विचारे ने अपने हाथ परने नाल के नीवार पूँझ के साहिब बहादर दा मेचा लैना शुरू कीता. अड़ विच बैठा होया लोकाँ वाले बड़े रोब नालता करिया सी. ओधी नजर पई हरी दूत दे. पुछन लगा ये आदमी कौन है? संतु ने आख्या हजूरे कारीगर है जी बूट ऐसे ने सीने ने. साहिब बहादर बोल्या देखो कारीगर ऐसा बूट बनाओ कि एक साल ज हुए? कुचर देख देखके हरी दूत अचानक मुस्करा पया ते उधा चेरा चमक पया. साहिब ने कड़क की आख्या है बलड़ी फूल दांत क्यों निकालता है? देखो बूट जल्दी त्यार हो. संतु ने आख्या जी हो जानगे? हाँ, जल्दी फूल बूट बनादो. ए आख्ये उने अपने बूट ते पोस्तेन पहन ले ते कोठडी चो बाहर निकलन लगा पर सिर ने वोना पुल लगया. ते उधा सिर वज्या दरवासे दे नाल, गालां काड़ दा ते सिर मालदा ओ बग्गी दे विच बैठके चला गया. जादो तुर गया, ता संतु आख अखन लगा, भई आदमी दा कद काट होवे ते आइना, हैं, एनु तो कोई हथाडे नाल भी न फे सके, हां, सेर्का देखोए दा, विश्नी आखन लगी, जंगलां दा सैब है, हट्टा कट्टा क्यों न होवे, जेहे हट काट देता मौत विनी नेडे आंदी, संतु ने हरी दूत नु ताकीद कीती, के चमडा बड़ा मेंगा ते साहबे गुस्से आला, तो तु आदमी स्यान, मेज दे अनुसार बणावी, हरी दूत ने सत बचन आके चमडा कटना शिरू कर देता, विश्नी पई वेख दी सी, ते हरान सी के हरी दूत ने आइन नरम सली पर बणा द वेख्या, ते हो देखा, नियो निकल गई, दोहथर पेटे के आखन लगा, हरी दूत, मेनु कैद करा देने, एक साल तेनु कामकार दिया हुया, तो कदे गल्स दी नहीं किती, मैं साहिब नु की जवाब दियांगा, ओई चमडा कितों मोडांगा मैं, अजे संतु दी मुआ माली गल मुक्की नी सी, कि दर्वाजे ते खडाक होया, जद वेख्या, वर्दी आला चपडा सी, बाहर कोडा बानर या, बिश्नी ने बुहा खोले आते नौकर अंदर आया, जड़ा साब भादर नाल सी, संतु ने पुछया जनाब की हुकम है, ओने आख्या में साहिब ने मेनु बूटा वास्ते पेज़ जया, संतु आखन लगा, बूटा वास्ते हुकम की है, नौकर क्यान लगा, साधी साहिब नो बूटा दी लोड नहीं, ओन मर चुके ने, ये कि में हो सक्दा पर, नौकर ने आख्या, तो साधे पासो जाके, कारपांचन दी वेली नी मिली, ओ फिटन दे विची मर गया, जदकार पांच के असी फिटन दा बूहा, साहिब दे उत्रण वास्ते खोल या, तो मर के इतना अकर चुका सी, के बड़ी मुश्किल नालसी अनु गड़ियों बाहर कड़िया, साधी मेम साब ने मेनु फोर अंदोडाया, के मोची नू कहो, ब बचया होया चमडा ते, सिलिपर, कागर्श चे लपेटे ते, उस नौकर दे, हवाले कर देते, हौली हौली समा बीटता गया ते हरी दूतनू, संतु दे पास रेंदें छे साल गुजर गए, पर ओधियां आध तांच कोई फर्क ना आया, ना बार जाना, ना बोलना, ना हस केवलो दो बार हस्या सी, एक ता जदो बिश्णी ने उनू रोटी देती सी, ते दूजा जद साहे बाहादर चोंपडी जाया सी, संतु ओधे कामते बढ़ा परसान सी, सो उने स्वाल ही पुछने छाट देते, एक दिन सारे कार्च बैठे सी के संतु दे मुंडे ने आके आ का, आपना काम छाड के एद दा बाहारोनू बड़ी अजीव द्रिश्टी नाल वेखर आ सी, जदो जनानी दो हां कुडियानू लेके अंदर आई ता संतु ने उठके ओधा आदर कीता ते बैठन नू ठाँ दिती, कुडियां सहम के जनानी दे नेडे होईया, जनानी ने आ बनाए, पर मुंडा चंगा काम कार दहेगा, संतु ने हरी दूत वाल देख्या, हैरान होया, हरी दूत कुडियानू बिट बिट वेखर आ सी, कामतन दा ओधी चोली वी चैमें प्यासी, पर अधी नजर कुडियां ते सी, संतु ने लंगडे पैर दा माप लेया, ते बाकी पैरान दा माप लेके मुल दा फैसला करन लगा, जद फैसला हो गया, ता उने जनानी ने आख्या, लंगडे पैर दा खास ख्याल राख के बूट बनाणा, संतु आखन लगा, बहत अच्छा, विचारी कुडि ते बड़ी संदर है, पैर दा पता नी, जनम तो इशैद ऐसा हो गया, जनानी आख्या, लगी, नहीं, ऐस बच्ची दी खबी लातता, एदी माँ दे तले चाकी चिताडी गई, संतु ने पुछया, ता फिर आपे न दी माता नहीं हो, जनानी आख्या लगी, नहीं, मैं न दी माते नहीं है, मेरा ते कोई होर रिष्टा भी नी, एकुड प्रेम बहुत है ना, जनानी आख्या लगी, मैं न आख्यार ना करां तक की करां, दोहानू मैं अपणी छाती ददोद पलाया, मेरा एक मुंदासी, होनू रबने लेलेया, मैं ना कुडियानू ऐसा प्यार कर दियां, जो मुंडियान आलवी नहीं, बिष्णी पुछन लग आखरे तियां की दियाने, जनानी आखर लगी, एना दे बाप मरे नू छे साल बीट गए ने, दोवी एक को सतवारेच मर गए, बाप मंगलवार नू मरे आते शुकरवार नू जम्हियां, वर उसे दिने ना दी मावी मर गई, एना दा बाप लकड हारा सी, एक द्रख तो उ निरंकार दे देश पाँच गया, शुकरवार नू एक कोडियां जम्हियां, मैं दूजे दिने ना दे कर गई, एसाड़ी हमसाई सी, कर जाके वेख्या है ना दी मा मर के लकड होई पे, ते कोडियां दोवे जीम दियां, मरन लगयां, मा दी ये लातिक कोडि दे खब्बे पैर ते आगई ते ओ, लंगडी हो गई, जद गवांटियां ने कठे होके ना दी मादा सस्कार कीता था, सार्या मेनू आख्या, जो इनना कोडियांनू हाला पालो, पिछो कोई सलाह करांगे, मेरा मुंडा सी दो मी नेदा, मैं जवान साथ खुराक चंगी लांदी सा, मेरी छाती विछ दुद्ध इतना जादा हो गया सी कि मैं तिन्ना नू पाल दी रही, दो साल पिछो मेरा मुंडा ते मर गया, पर ए दो ने जवांदियां रही हा, लंगडीनू मैं पहला थोड़ा दुद्ध चो गवांदी सा, फिर मेरे मन दहा आई, पर ये वी राबदा जीव है, हैस्वेले मेनू एवाद प्यारी लग दिया, ये आक्योस जनानी ने लंगडी कुडीनू चुम्मे आते जो तियां दी साई देके टुर्दी हुई, हरी दुद्ध उन्नानू जान्दयानू तक दार्या, बिष्णी अर संतु हरी दुद्ध एस जीव दशाते प्रेशा सी, बिष्णी आखन लगी, स्याने आने आसाची आख्या, मा पे उनी पाल दे, रब पालन हाल, एस उनके हरी दुद्ध दा चेरा एनना चमक्या मानो बिजली दा चानन होवे, ओ आपनी था तो उठ खड़ा होया, कामतन दे वाले हत्यार मेज पर राक्की आखन लगा, सिर्दे चुफेरे चानन हो रहा सी, संतु ने ओठ के हाथ जोड़े ते आख्या, हरी दुद्ध असी जान दे आ, कि तु एमें ममुले इंसान नहीं, मैं ना तेनु रोक सागदा, ना आख सागदा, पर एदस में पहले दिन तेनु लिया आया सी, उदास क्यों से, बिष्ण जूत ने जवाब दिता, मेरे विचे चमक एस लईया कि अकाल पुर्ख ने मैनु सजा देन पिछो माफ कर दिता, मैं तिन वार एस लई हस्यां कि रबने मैनु तिन सवालां दे जवाब सिखन लई पे ज्यासी, मैनु वो पता लाग गए ने, पहले दा पता उदो लगा, ज साब भादर चोंपडी चाही ते तीजे दाज पता लगा, संतु ने पुछया, हरी दूतो सवाल की सी, ते तनु सजा क्यों मिली, हरी दूत ने आख्या, मैनु सजा यों मिली के मैं अकाल पुर्ख दा हुकम अदूली कर बैठा, मैं करतार दा दूता, मैं एक जनानी दी जा सजरियां, जौडियां, कुडियां, हले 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 हथ प्यार मार दियां सन, पर मा पास इतनी ताकत नहीं सी के उनु छाती ना लाके दुद जंगा हुए, मैनु देखके समझ आ गई, क्यां तो वेला आ गया, ते हाथ जोड के, रो रोके हो साख्या, हे करतार दे दूत, मेरा क सब्सकार वाला परसो मर्या सी, मेरी ना कोई मा न पैन, चाची, ताही, नणान, पर जाही कोही भी नी, एना बच्चियांनु कौण पालेगा, मैनु आज ना मार, मरं तो पहले मैनु आग्या दे, एना बच्चियांनु दुद पेहा के तुरुन फिरन जोगा कर दे, माब तो बिना बच्चे किमें जी आओ सकते ने दास पला, मैनु ओस जनानी ते तरसाया, एक कोडीनु चुक्के में ओधी छाती ते रख्या, दूजीनु ओधे हाथच फुडाया, ते निरंकार दे हजूर मुडाया, वापस आके मैं बेंती कीती के, ओस जनानी दा मर्दिक बिर चितले आके मर गया, दो सजरियां कुडियां ने, ओ कहन दिया मापाप तो बिना बच्चे किमें जी सकते ने, मैं इस वास्ते ओधी रूँ ने लई, अकाल पुर्ख वलो हुकम होया, जाओ, ओस जनानी दी रूँ लवो ते न तिना सवालां दे जवाब सिख क्याओ, सवाल पहला के आदमी दे अंदर वस्ता की है, दूसरा, आदमी नू किस गल्दा पता नहीं, तीसरा, जीवन आधार की है, जादे न तिना सवालां दे जवाब सिख लेंगा, ता तेनू वापस आण दी आगया मिलेगी, मैं फिर वापस तरती ते आया ते ओस जनानी दी आत्मा ल बच्चियां ओधी छाती ते डिग पईया, मरन लगया उने पासा परतिया, ते कुडी धी खबी लात्तुते, ओधी तली आके मरोडी गई, मैं रूनू लेके पिंडू तो बाहर अकाश, वे चड़या पारीक हवा चली, मेरे खांब चार ले गई ते रूख कली, निरंकार पास पौँच गई, मैं ओथी डिग पिया, मैं ओस्खेच कल्ला ते नंगा पिया सा, मैंनू मिनुक बढ़या पता लगा, पुख ते पाला की हुन्देने, मैंनू पूख लगई हुई सी ते पाले नाल कुकडी हुई पिया सा, नाल दे शिवाले दा दर्वाजा बंद सी, ऐसले शिवाले दी कंद दे उल्ले बैठ गया। शाम पैगई ते मैं तकलीफ चिसा। मैं तेनू अंदा वेख्या, तेरे चेरे नू वेख के डर गया। तू अपने बाल बचियां दे खान पीन दे फिकर चिसा। मैं क्या ये साद मीनू मेरे ते कोई तरस नी होना। और जाद तू मेरे वाल देख्या, तेरा मू मेनू होर प्यानक दिसया। ये निराश हो गया। पर जाद तू मुढ के आया, पहला तेरे मुखडे ते मौद निशान सी, हुन जीवन दी चलक सी। मैनू तेरे हिर्दे विच अकाल पुर्ख दी जोत नसर पई, तू मेरे नेड़े आके चादर दित्ती उठाया, ते अपने नाल कारले आया। ओन देहनू मैं विश्नी दा मुँँ वेख्या, ओ तेरे नालो भी जादा प्यानक सी, नराज हुई, मौद दी बदबूच मेरा सा रुक्या, ओ मेनू करों कड़ना चौन दी सी, पर मेनू पता सी, जे येने मेनू कड़ दित्ता ता यदी आत्मा मर जाएगी। फेर तुँ ओनू रब दा नाम लेके प्यार नाल समझाया, जदो रोटी पाणी लेके आई, मैं वेख्या ओदे दिमाग पर काल दा कबजा नहीं, सगो जीवन सी, निरंकार दी चलक सी, उन मेनू पहले सवाल दा जवाब मिलिया कि आदमी दे अंदर की वास्ता है, मैं समझ गया आदमी दे अंदर प्रेम वास्ता है, मैं खुश होया कि आकाल पुर्ख ने मैनू छेती ही पहली सवाल दा जवाब दे दे ता सो मैं हास पया, तो आड़े पास रहन देयां साल बीद गए, और साहिब बहादर आये, अखे जुत्तीक साल चले, मैं ओदे मूवल देख्य आपने ही एक साथी रब्बी दूत नू वेख्या, पर मेरे सिवा होर किसे ने ओस दूत नू न वेख्या, सो मैं समझ गया कि आज दिन डुबण तो पहला, इस साहिब बहादर मर जायेगा ते, एदावे बन दा साला दे, पर है कुछ होर, हुण मैनू दूजे सवाल दा मिल चुका सी, ते मेरी आजादी विचे थोड़ा चरबाकी सी, ऐस उडिक्च मैं थे पांज साल होर कटे, जाद एज नानी आज कुडियां सने आई, मैं लंगडी कुडिनू पशान लेया, जाद जनानी ने कुडियां दी सारी विथया सनाई ता मैं सोचया, मैंनू एना द जादी सी के मां पयोतो बिना बच्चे किमें जी साकते ने, ओधी एगल मनन दे करके मेनू सजा होई न, पर वेखो, कुडियां पाल पईयां ने, राजी बाजी ने, जाद आजवाली जनानी ने ना कुडियां नू प्यार नाल चुम्मया, तो ओधे विच्वी अकाल पुर ता अंदौलत नहीं, जीवन अधार अकाल पर खाप है, मैंनू हुण पता लग चुक्क है के लोक चिंता नाल अपना कुझ नी स्वार दे, जादो प्रेम कर देनी ता कुझ सौर दा है, उनू मा नू पता नहीं सी के बच्चियां नू पालन वास्ते किस चीज दी जरूरत ह साहिब बहादर नू पता नहीं सी मैंनू किस किसम दे बूटां दी लोड है, किसे बंदे नू नहीं पता के शाम नू उनू कोट दी लोड पएगी के खफन दी मैं जेकर छे साल थे गुजारा कीता ता काल पुर्ख दी दया नाल, बंदा बंदे दा पालन हार नहीं, हर इक जीव दा आधार आप प्रेम सुरूप अकाल पुर्ख है इकलना करद्याई, हरी दूत दे खंब लग पए, छत पाट गई तेओ आखदा होया, अकाश वल नू उट गया साच कहों सुन ले सबै, जिन प्रेम कीयो तिन ही प्रब पायो साच कहों सुनले सबै जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो